Guys recently अपने web development के course में हम लोगों ने grid layout जो था हमारा जो display grid है हमारी CSS की उसको हमने बहुत ज़्यादा सराहा था हमने देखा था कि वो इतने अराम से awesome layouts पराने में हमारी मदद करता है अभी यहाँ पर एक काम करेंगे कि जल्दी से एक नई file बनाएंगे और उसका नाम हम रखेंगे tute43.html और यहाँ पर हम लोग एक जल्दी से boilerplate लगा लेंगे html की और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे आप बार बार एक ही बात को क्यों repeat करते हो बट मैं इसलिए repeat करता हूँ कि हर वीडियो में यह बत बताना चाहता हूँ कि यह playlist है और यहाँ पर पूरा course है क्योंकि मुझे फ़र लोग comment करके बोलते हैं कि आपने शुरू से नहीं बनाई वीडियो इसलिए मुझे करना पड़ता है सो अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे जल्दी से grid के बारे में देखेंगे और एक basic से grid बनाई देते हैं सबसे पहले तो style tag लगाऊंगा यहाँ पर css के लिए एक container बना दूँगा container के अंदर क्या करूँगा boxes बना दूँगा और यह जो boxes हैं इनके अंदर content रखूँगा item dollar और ऐसे बना दूँगा कि कितने 12 और container को दे दूँगा container container मैंने यहाँ पर लिखा और मैं यहाँ पर क्या करूँगा इसको दे दूँगा display grid और उसी के साथ साथ में क्या करूँगा यहाँ पर box को भी थोड़ी से styling करूँगा border 2 pixel solid black और यहाँ पर grid gap डाल देता हूँ grid gap डाल लूँ 1 RAM डाल देता हूँ और यह पर देखते हैं यार कैसा दिख रहा है तो मैंने भी लाइट सा चलाया नहीं यह देता हूँ spelling काफी खतर रागे इसको पर नहीं करना चाहता लेकिन यहाँ पर मैं इसको दे दूँगा यह बैक्राउंड और यह थोड़ा लाइट लग रहा है मुझे तो मैं आपर अपने पिकर का इस्तिमाल करें कुछ इस तरह से इसको ऐसा मना दूँगा विशुट भी फाइन मैंने आपर बॉर्डर कला चेंज कर दिया मुझे बैक्राउंड कला करना चाहिए था तो मैं कहूं कि यह ऐसा क्यों हा रहा है अब देखो हाँ अब हो गया है जिस तरह में चाहता थ सेट कर सकते हैं तो देखो यह आपर मैं अगर grid template columns इसके बारे में आप लोगों को पहले भी बताया था वो लिख दू तो मैं आपर क्या कर सकता हूं लिख सकता हूं कि मैं कितने columns चाहता हूं जैसे मानलो मैंने आपर 12px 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 कर दिया और यह करने के बाद जैसे मैं य जगा दिया इसको मुझे इसको अपने grid वे लगाना चाहिए था 12px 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 तीन columns आ गए 12px ठीक है और यहां पर क्या हुआ कि यह जगा लगता है थोड़ी जी कम बढ़ रहे है इनके लिए इनके लिए इक काम करते हैं इनको बढ़ा देते हैं 112 112 करते थे 12px तो बहु सेंटर कर सकते हैं और align items भी सेंटर कर सकते हैं तो justify content सेंटर करने से सब कुछ बीच में आ गया तो यह थी technique जिसकी मदद से आप लोग सेंटर कर सकते हैं items को लेकिन यहां पर अगर मान लो मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूं कि जब भी मैं इसके size को change करूं तो मैं चाहूं कि य 1fr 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 कर देता हूं और मैं इसको 1fr 1fr और 1fr कर देता हूं ठीक है और यह justify content center अट आ देता हूं अभी के लिए यह जिस मैं आप लोगों को centering करना दिखाना चाहता था अब यहां पर देखो मैंने इसको जैसे ऐसे कर दिया तो मैं इसको इतना भी छोटा कर दूं तो यह जि वो इसको number of rows थोड़ी कम देखे और जो बंदा इसको एक बड़ी screen में देख रहा है वो number of rows थोड़ी ज्यादा देखे number of columns थोड़ी ज्यादा देखे उसी हिसाब से यहां पर काम हो जाए मेरा अपने हिसाब से यह auto adjust कर ले अपने आपको तो इसके लिए हम लोग क्या करते ह यहां पर मैं क्या करूंगा देखो grid template columns में मैं इसको भी यहां पर comment out कर देता हूँ और यहां पर मैं grid template column के लिए GTC लिखूंगा enter बार होगा और यहां पर मैं लिखूंगा repeat मैं repeat करना चाहता हूँ सबसे पहले तो मैं आपर auto fit लिख दूँगा auto fit लिखने से क्या होगा कि यह यहाँ पर उतनी बार repeat करेगा जितनी बार आउशक है ठीक है फिर मैं आपर एक min max लगाँगा min max में मैं क्या करूँगा मैं कहूँगा minimum कर दो 400 pixel यानि कि जो minimum है वो 400 pixel कर दो और maximum 1 fr कर दो आपर यह करने से क्या मुझे मिलेगा फाइदा मैं इसको बड़ा करूँगा तो एक responsive type का इसने मुझे look and feel देती है इसको इतना चोटा करूँगा तो यह सहायक होता है हमारा कहां पर responsive websites बनाने में अगर मैं चाहता हूँ आप फोन में ऐसे दिखाते हैं को यह फोन में रीड करना comfortable है और यह जो है बड़ी PC में आप रीड कर सकते हैं बड़े अराम से तो responsive layouts बनाने के भी बहुत दाना काम आती है great अब यहाँ पर एक चीज दिखाता हूँ आप लोगों को यहाँ पर अब कुछ लोग क्या करते हैं media queries भी इस्तेमाल करते हैं और मैं भी आप लोगो media queries लगाकर दिखाऊंगा grid के अंदर किस तरह media queries लगाकर आप लोग यह काम कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर बस यह बताना चालता हूँ कि minmac में क्या हुता है कम से कम कितनी इसकी विट्टों लीच है 300 करती है तो कम से कम क्या हो सकती है 300 हो सकती है तो देखो यह यह आगई देखो और यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर इसको बढ़ा किया यह premium 300 और maximum कितनी one fr मैकसि 400 कर दी, तब क्या हो गए देखना, maximum 400 करने से क्या होगा, maximum 400 ही राईगी, maximum ना काम करता हूँ, value रोड करता हो, मैंने रोड ज्यादा करता हूँ, minimum ने काम करता हूँ, 30nhx, maximum 40nhx, तब देखा हो, یہ, इसको बैं करूंगा, तो देखा हूँ, minimum कि ये इतने ऐ्तमं, 1,2,3,4,5,6, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कम से कम मुझे width चाहिए इनकी item की 30 pixel, कम से कम, यानि कि इस से कम नहीं हो सकती width, अब जहाए इसको लगेगा कम हो रही है, वह फोल्ड कर देगा है, और जाधा से जाधा कितनी हो सकती है, जाधा से जाधा हो सकती है 40 pixel, तो maximum 40 pixel ही stretch करेगा, उस जा हो वापस से, और यहाँ पर इसको responsive दे रहा है, इसको ऐसे कर देता हूँ, वापस से responsive इसको बनाऊंगो, तो देखो भी आ गया सही जगा पर, तो इस तरह से हम लोग responsive website बना सकते है, grid की मदश से, अब वापस वही सवाल पर, अगर मैं आ जाओं कि grid यूज करना है, flagsbox करना है, आपको development time का, आपके developers को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, maintain करने में website, क्योंकि एक बार website बनाई तो ऐसा नहीं है, कि वो एक बार बनी रहेगी, अगर आप उसके बारे में care करते हैं, तो definitely आप चाहेंगे कि जो उसका development है, वो continue रहे, और वो website को आप continuously improve करते रहे, तो time to time अगर improvement चाहते हैं, तो आप ऐसी चीज़ इस्तिमाल करना चाहेंगे, जो कि समझ में आती हो, यह की, code देखते ही, समझ में आ जाए, अब जो अच्छे programmers होते हैं, जो programmers होते हैं, वो अपने लिए code लिखते हैं, और जो अच्छे programmers होते हैं, वो दूसरे के लिए code लिखते है यानि कि दूसरे programmers के लिए कि उनको समझ में है तो एक ऐसा code लिखना जो कि दूसरों के समझ में है एक बहुत अच्छी कला है और यह कला आप लोग को आनी चाहिए क्योंकि आजकल के यही कला को देख रहे हैं और इसी कला के हिसाब से आपको बहुत ज्यादा appreciation नौक रही है जिस भी फिल्ड में आप excel करना जाते हैं वो मिल सकता है क्योंकि इसमें क्या होता है ना कि पैसे बहुत बच जाते हैं एक company के अगर आप लोग एक ऐसा code लिखते हैं जो कि maintainable है आपको समझ में आ गया होगा हम लोग यहां पर almost हमने css खतम कर लिए css को एक अच्छा हम finish देंगे और उसके बाद हम javascript की तरफ move करेंगे आप लोग को यह वीडियो पसंद आ रहे होंगे अगर आप लोग को ने प्लेइस अभी भी एकसस नहीं करें तो bookmark कर लें इस playlist को bookmark करके आप save कर लें इसको यहां click करके bookmark करें और यहां click करके इसको save कर लें से होगा यह कि आपके यहां पर यह playlist आ जाएगी तो आपको याद रहेगा कि आपको यह पढ़ाई भी करनी है so मैं अपने डाइम पर ऐसे पढ़ाई करता था in fact एक और टेक्निक मैं बताता हूं आप लोग को मैं edit करके इसको caps में कर लेता था और मैं कुछ इस तरह लिख देता था important study now मैं वो टेक्निक्स आपको आपके साथ share कर रहा हूं जो कि मैं use किया करता था web development study now अब जरूरी निया English सही हो बट यहां पर मैंने इस तरह से लिख दिया इसको यहां पर खड़ा कर दिया तो मुझे याद रहेगा कि higher मुझे web development पढ़ना है अभी मैं इस bookmark को delete कर दूँगा मैं अपना normal bookmark की रखना चाहूंगा अगर आप लोग कोई videos पसंद आ रहे हैं तो kindly मुझे एक like जरूर दे दिया करें और उसी के साथ साथ यह playlist आपने करे लियोगी channel को भी subscribe कर लेना अगर आप इस तरह क्या और courses देखना चाहते हैं अभी के लिए इस video में इतना है guys thank you so much guys for watching this video and I will see you next time आप